वैसे तो एक्सरे की खोज 1895 में सर विलियम्स ने करी थी और इसका जो यूज है मेडिकल फील्ड में तब से ही डे बाय डे बढ़ता ही जा रहा है। और मैं अब एक्सरे के बिना तो डेंटिस्ट्री को इमेजिन भी नहीं कर सकता। हम डेली बेसिस के ऊपर आरवीजी लेते हैं, अपने रेडियोग्राफ करते हैं ताकि हम अपनी वर्किंग लाइन डिटरमाइन कर सकें, एक्सट्रैक्शन कर सकें, डायग्नोसिस बना सकें, ओपीजी करवाते हैं ताकि ये हम जो ग्रॉस के अंदर की ओवरऑल बोन का क्या लेवल है या ट्रीटमेंट प्लानिंग बना सके, इस चीज़ के लिए हम यूज़ करते हैं। लेकिन ये सब 2D images हैं और इनकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं। स्ट्रक्चर ओवरलैप करती है, आपको एक ट्रू आइडिया नहीं दे पाता कि अगर मीजियो बक्कल के पीछे क्या मीजियो लिंगुअल कैनाल तो नहीं छुपी हुई है। तो यही चीज की जो लिमिटेशन है उसको दूर करने के लिए स्टडी होती रहती है और हमारे नई टेक्नोलॉजी मार्केट में आती रहती है। फिर 1972 के अंदर जी एन हाउंसफील्ड ने कंप्यूटराइज्ड ट्रांसवर्स एक्सियल स्कैनिंग को इंट्रोड्यूस किया, जिसके कारण आज का सीटी स्कैन मुमकिन हुआ। लेकिन ये जो सीटी स्कैन है काफी कॉस्टली है, रेडिएशन भी बहुत ज्यादा है, तो डेंटिस्ट्री में इसका यूज काफी लिमिटेड ही रहा, लेकिन स्टडीज तो चलती रही। फिर अराई एंड मोजो ने कोन बीम कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफी को इन्वेंट किया, जिसको हम CBCT के रूप में जानते हैं, जो कि थोड़ी कॉस्ट के अंदर भी कम थी, रेडिएशन भी कम थी और हमारी जो डेंटिस्ट्री है उसने तुरंत अपना लिया इस चीज को। और CBCT जब से इंट्रोड्यूस हुआ है उसका यूज डे बाय डे ही बढ़ता जा रहा है। मुझे अच्छे से याद है कि 2011 में जब मैंने अपना क्लिनिक किया तो दिल्ली के अंदर एक दो ही CBCT सेंटर होते थे जो काफी कॉस्टली होते थे और उनको कराना काफी टफ भी होता था। पेशेंट को ये कहना कि आप सिक्स सेवन थाउजेंड रुपीज का CBCT आप करा के लाइए। तो ये उसके बाद अगर आप आज के टाइम का सिनेरियो देखें तो मेरे क्लिनिक के विद इन 2 किलोमीटर ही 3-4 CBCT डायग्नोस्टिक सेंटर्स हैं और लोगों ने अपने क्लिनिक के अंदर भी CBCT लगा रखे हैं जिनकी अच्छी प्रैक्टिस है। तो हम CBCT का यूज आज बढ़ता जा रहा है और मुझे आने वाले दिन में ऐसी उम्मीद है कि शायद हर क्लिनिक के अंदर CBCT हो। हाय, मैं GDS Dental से drrohitsharma और आज हम बात करेंगे CBCT की, क्योंकि CBCT एक काफी लंबा टॉपिक है तो मैंने इस टॉपिक को 3 पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट के अंदर हम देखेंगे कि आखिरकार ये CBCT है क्या। सेकंड पार्ट में हम देखेंगे कि जो CBCT की रिपोर्ट्स हमें मिलती हैं डायग्नोस्टिक सेंटर से, उनको रीड कैसे किया जाता है। एंड थर्ड पार्ट के अंदर हम देखेंगे कि जो CBCT का हमारे साथ सीडी भी मिलती है उसको डाटा को कैसे सॉफ्टवेयर को रन करते हैं और अपनी एनालिसिस कर सकते हैं हम। तो दोस्तों, आगे चलने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इस video को लाइक एंड सब्सक्राइब भी कर लीजिए और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूलिए।
तो चलिए आज की वीडियो पे चलते हैं और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि CBCT के क्या एडवांटेज हैं, डिसएडवांटेज हैं, इसके बेसिक कंसेप्ट क्या है और वेरियस एप्लीकेशन क्या हो सकती है डेंटिस्ट्री की फील्ड के अंदर। सबसे पहले बात करते हैं बेसिक प्रिंसिपल्स की। और बेसिक प्रिंसिपल का मतलब कि CBCT वर्क कैसे करता है। जैसे किसी भी एक्सरे के अंदर तीन चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो सब्जेक्ट हमारा पेशेंट, सेकंड एक एक्सरे ट्यूब जिससे एक्सरे रेडिएशन आएंगे, एक सेंसर या एक कोई फिल्म जो उसको एक्सरे को रिकॉर्ड करेगा। तो इसको समझने के लिए मेरे पास ये एप्पल है, मान लेते हैं ये मेरी गोल सेंसर प्लेट है और ये मेरी कोन बीम यानी एक्सरे ट्यूब है। तो हमारे पास जो ये एप्पल है ये मैं बीच में रख लेता हूं, यानी ये पेशेंट का हेड है। एक तरफ हमारा एक्सरे ट्यूब होगी और एक तरफ सेंसर होगा। तो ये क्या करेगा, पहले इसने यहां से इस एंगल से पहले इसको शूट करेगा और इसके अंदर रिकॉर्ड हो गई इमेज, फिर इस पे शूट करेगा, फिर इस पे शूट करेगा, फिर इस पे, इस पे, इस पे, इस पे, फिर ऐसे मतलब कि उसने लगभग थाउजेंड्स ऑफ इमेजेस को शूट कर लिया एक डिफरेंट डिफरेंट एंगल के ऊपर। अब जो ये हमारा सेंसर है ये क्या करेगा, इसने जितनी भी ये इमेजेस लिए हैं एक्चुअली में टू डी इमेज है। अब ये टू डी इमेज इस कंप्यूटर के अंदर डाल देगा और जब ये कंप्यूटर के अंदर डालेगा तो इसके अंदर एक सॉफ्टवेयर रन हो रहा होगा जो कि इस टू डी इमेजेस को सबको क्लब करके एक आपको थ्री डी इमेज इस तरीके की तैयार करके दे देगा। यानी जो ये हमारा एप्पल है उसकी एक थ्री डी इमेज वो एग्जैक्टली उसके अंदर दिखा देगा। अब जो ये कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये इसी का ही कमाल है कि ये थाउजेंड्स ऑफ एक्सरे की इमेजेस को एक, एक उसके अंदर रूप दे रहा है। और जो ये सॉफ्टवेयर होता है ये हर कंपनी का डिफरेंट हो सकता है। जैसे हमारा आरवीजी डिफरेंट कंपनीज का आता है, वाटेक का आता है, कोडेक का आता है, सेटेलैक का, ऐसे CBCT भी डिफरेंट कंपनीज के आते हैं, वाटेक, कोडेक, सेटेलैक, न्यू, न्यू इंडिया से, विला से, डेंट्सप्लाई, मतलब कि बहुत सारे कंपनीज के CBCT आते हैं। तो हर किसी का सॉफ्टवेयर सेम नहीं होता, सबने डिफरेंट बना रखा होता है, लेकिन बेसिक फंक्शनैलिटी सबकी सेम होती है। यानी एक वो सॉफ्टवेयर क्या बनाना चाहती है, एक आसान बनाना चाहती है ताकि हम जैसे डॉक्टर भी उसको यूज कर सकें, उस जो एक्सरे की डिफरेंट इमेज है उसको रेंडर कर सकें। फर्क इन सॉफ्टवेयर में बस इतना होगा कि जैसे हम किसी का एंड्रॉयड फोन है, किसी का आईफोन है, हो सकता है कि किसी में कैमरे का जो बटन है, जो आइकन है, वो किसी पेज पे हो और किसी का किसी पेज के ऊपर हो। तो आप डिफरेंट सॉफ्टवेयर के साथ प्ले करेंगे तो आपको पता लग जाएगा। और ज्यादातर आपकी जहां से रिपोर्ट्स आती होंगी वो तो सेम ही सॉफ्टवेयर को यूज करते होंगे, या फिर अगर आपने खुद ने CBCT लेने का प्लान कर रहे हैं तो वो भी एक ही कंपनी का होगा, तो आपने एक ही कंपनी के सॉफ्टवेयर के ऊपर मास्टरी करनी है, लेकिन बेसिक फंक्शनैलिटी हर सॉफ्टवेयर की सेम होती है। जो ये बेसिक CBCT का सॉफ्टवेयर होता है उसके साथ साथ कुछ थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर्स भी कंपनी यूज कर सकती हैं। जैसे मान लेते हैं कि आप implant planning के लिए आप एक सर्जिकल गाइड जाते हैं, तो आप इस CBCT की जो डाटा है उसको लैब में भेजेंगे, वो लैब थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर की मदद से उसके ऊपर सर्जिकल गाइड बना सकता है। या मान लेते हैं कि किसी का जॉ पूरा ही आ, कैंसर के ट्रीटमेंट के अंदर कट कर दिया गया, अब उसको जॉ का रिकंस्ट्रक्ट करना है, एक मेटल फ्रेमवर्क बनाना है, तो वो भी कैसे बनेगा? CBCT का डाटा लिया जाएगा, उसके उसके अकॉर्डिंग, उसके जॉ के साइज के अकॉर्डिंगली एक मेटल का फ्रेमवर्क बनाया जाएगा जो बाद में सर्जन उसको प्लेस कर देगा। तो थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर्स भी आते हैं डिफरेंट डिफरेंट काम करने के लिए, और जो ये डाटा होता है ये रॉ डाटा भी वो दूसरे सॉफ्टवेयर रीड कर सकते हैं। अभी जैसे मैंने आपको बताया कि जो ये सॉफ्टवेयर होता है ये 2D images को इकट्ठा करता है और एक 3D object बना लेता है। तो ये 3D object वो डिफरेंट डिफरेंट प्लेन्स में बना सकता है। इसको, इसका क्या मतलब है, मैं इस कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर आपको दिखाता हूं। अब मेरी इस कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे होंगे ये सुधीर गोयल पेशेंट है, इसी के हम सारी रिपोर्ट्स आगे भी रीड करना सीखेंगे। फ्रेंड्स, ये मेरे सामने अब CBCT खुल चुका है इस कंप्यूटर के अंदर। अगर आप ये ऊपर देख रहे होंगे तो देखिए, देखिए जहां पे मेरा माउस है, ऊपर लिखा है orthogonal slicing, curved slicing, custom slicing and oblique slicing. यानी ये जो आप चीजें देख रहे हो इस तरीके की स्लाइसिंग, इसका क्या मतलब है कि ये कुछ slices को इस तरीके से आपको थ्री डी वॉल्यूम का रेंडर करके देगा। इसको इस एप्पल की मदद से समझ। अब हम अपने अब हमने इस एप्पल का एक्सरे तो ले लिए थे सारे के सारे जो कि CBCT के अंदर हो गया। इसका क्या मतलब है, अब हमने एक जो स्लाइस है, हमारा जो एक्सरे है वो इस तरीके से भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है और इस एंगल पे, टेढ़ा एंगल पे भी हो सकता है। अगर मान लेते हैं कि भाई मेरे पास सपोज मैंने इस एप्पल को ऐसे बीचों बीच इस एंगल पे कट कर दिया और मैंने ऐसे हर एक एक एमएम के ऊपर इसको कट कर दिया, बिल्कुल पतली पतली slices बना ली। एक एक और कट कर लेते हैं ताकि आप समझ सके। ऐसे थ्री पार्ट्स में हो गए। तो अब ये एक एक्सरे है, ये दूसरा एक्सरे है और ये तीसरा एक्सरे है। तो अब हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो क्या करेगा, पहले इस एक्सरे को लेगा, फिर इस एक्सरे को लेगा और फिर इस एक्सरे को लेगा और ये दोबारा से शेप को रिकंस्ट्रक्ट कर देगा। जो इस प्लेन के अंदर जो इन्होंने कट किया है तो इसको नाम दिया ऑर्थोगोनल स्लाइसिंग, राइट। अगर मान लेते हैं हम सेम ही एप्पल को ऐसे ऐसे कट करते ऐसे छोटे छोटे पार्ट में, यानी अब मैं इसको गोल कट कर रहा हूं, गोल में, पहले ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे ऐसे, तो इसको ये यानी कर्व्ड कट कर रहा हूं, तो इसको क्या कहेंगे, कर्व्ड स्लाइसिंग। अगर मान लेते हैं मैंने इसको पहले ऐसे कट किया, फिर ऐसे किया, यानी परपेंडिकुलर कट किया, अब मेरा ऐसा मन नहीं है, मैं इसको क्या चाहता हूं, थोड़ा टेढ़ा कट कर देता हूं, यानी पहले ऐसे था, अब मैं इसको ऐसे कट कर देता हूं। तो सेम वे में इसको भी डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के अंदर कट करा जा सकता है और फिर जोड़ा जा सकता है, एंड इसको हम क्या कहेंगे, ओब्लिक स्लाइसिंग। फ्रेंड्स, अब ये मेरी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं मैंने एक CBCT का डाटा खोल लिया है। इसके अंदर जो टॉप पोर्शन पे है ऑर्थोगोनल स्लाइसिंग, फिर है कर्व्ड स्लाइसिंग, फिर कस्टम स्लाइसिंग, फिर ओब्लिक स्लाइसिंग, ये सब हमारे पास है। तो जो ऑर्थोगोनल स्लाइसिंग है, ये ऑर्थोगोनल स्लाइसिंग हम कब यूज करते हैं, जैसे अगर आप, मैं ये पर्पल लाइन को अगर ऊपर नीचे करता हूं तो आप ये देख सकते हैं, अगर मैं ये पर्पल लाइन को ऊपर नीचे करता हूं तो आप ये देख सकते हैं ये मेरे को ये साइनस एक साथ दिख रहा है, दोनों तरफ की जॉस एक साथ दिख रहे हैं। तो यानी मेरे को कोई अगर चीजें चेक करनी है कि एक टीएमजे दूसरे टीएमजे से क्या रिलेशन है उसका, इस एनाटॉमी के साथ उस एनाटॉमी के साथ क्या रिलेशन है, तो मैं इस वाले व्यू के अंदर चेक करता हूं। ज्यादातर ये वाला जो व्यू है ये हमें यूज नहीं होता। फिर आता है कर्व स्लाइसिंग। जो ये कर्व स्लाइसिंग क्या होता है कि इसके अंदर हमारा जो ऐसे ऐसे मैंने जो एप्पल पे करके दिखाया था कट, उसके ऊपर ये बेस्ड है। कर्व स्लाइसिंग हमारी जो मैक्सिमम जो जितने भी डेंटल डेंटिस्ट्री की interpretations है जो इम्प्लांट और एंडो से संबंधित है वो इसी के अंदर होती है, और इसको हम डिटेल्ड हम अपनी आगे जो थर्ड video है सॉफ्टवेयर में को कैसे यूज करना है उसके अंदर देखेंगे। फिर आता है कस्टम स्लाइसिंग, यानी आप अपने किसी एंगल के ऊपर कट करके देखना चाहते हो। एंड लास्ट आता है हमारा ओब्लिक स्लाइसिंग। ये आपको मतलब कि आपने टेढ़ा जैसे एक एंगल के ऊपर कट करके फिर उसको थ्री डी वॉल्यूम में किया एंड अब आप देख रहे हो उस व्यू के अंदर। तो इसको कब यूज करते हो, जब मान लेते हैं आप कर्व स्लाइसिंग के अंदर एंडो की डायग्नोसिस नहीं बना पा रहे, मिस्ड कैनाल नहीं देख पा रहे, तो आप एक बार इस वाले व्यू के अंदर भी शिफ्ट होकर देखते हैं हम उसके अंदर। लेकिन जो मैक्सिमम जो हमारा यूज होता है वो कर्व स्लाइसिंग वाला व्यू होता है। अगर आप इस सॉफ्टवेयर के अंदर देखेंगे तो कि जो हमारा कर्व स्लाइसिंग है इसके नीचे भी हमारे चार नए विंडोज और है छोटे-छोटे। तो हमारा जो लेफ्ट अपर है इसको हम कहते हैं एक्सियल व्यू, यानी आप फोटोग्राफ्स जो एक्सरे व्यू है वो कहां से देख रहे हो, आप नीचे से ऊपर की तरफ देख रहे हो। तो ये आपको जो फिलहाल जो स्क्रीन के ऊपर दिख रही है ये जैसे मैंडिबल दिख रहा है। फिर अगर मैं इस येलो बार को थोड़ा ऊपर लेके जाऊंगा तो फिर ये मेरे को मैक्सिला दिखने लग जाएगा।
ठीक है, ये मेरी मैक्सिलरी आर्च आ गई। जो नेक्स्ट है हमारा राइट अपर है, ये हमारा ओपीजी जैसा व्यू आपको दिख रहा होगा। ये जो व्यू है ये पैनोरामिक व्यू है और इसके अंदर आप पोजीशन कर सकते हो, मेरे को इस वाले जगह पे इम्प्लांट डालना है, यहाँ पे बोन है नहीं है, जो आप ओपीजी से आप करते हो वो आप इस पे कर सकते हो। लेकिन ये ओपीजी जितना ओपीजी जितना एक्यूरेट नहीं होता क्योंकि ये एक रिकंस्ट्रक्टेड व्यू है। अगर आप ओपीजी व्यू पे ही आपको बिलीव करना है तो आपको ओपीजी कराना पड़ेगा। फिर लेफ्ट लोअर के अंदर ये हमारे जो इमेज है यहाँ पे दिख नहीं रही, यहाँ पे थ्री डी वॉल्यूम रेंडरिंग होती है। यहाँ पे बेसिकली आपको स्कल दिखेगा, जैसा इस इमेज के अंदर देख रहे पा रहे होगे, एक स्कल दिखेगा या हड्डी दिखेगा, जिस पोर्शन का आपने करा है वो एक एग्जैक्ट व्यू आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एंड लास्ट जो लोअर लोअर राइट के अंदर ये आपको कोरोनल सेक्शन दिख रहे हैं, ये तीन सेक्शन किस दिख रहे हैं, ये एक एक एम एम के डिफरेंस के ऊपर है। इस इस वाले व्यू के अंदर आपको बक्कोलिंगुअल विड्थ बोन वगैरह की देख पाओगे। तो एक और भी व्यू हो सकते हैं, जैसे सिफेलोमेट्रिक व्यू हो सकता है जो आपको ऑर्थोग्नेथिक सर्जरी करते वक्त या ऑर्थोडोंटिक डायग्नोसिस बनाते वक्त व्यू बन हो सकते हैं। तो दोस्तों व्यूज तो बहुत सारे हो सकते हैं, सजाइटल हो सकता है, कोरोनल हो सकता है, तो आप डिफरेंट डिफरेंट और भी व्यूज हो सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो व्यूज आपको चाहिए वो मैंने आपको दिखा दिए हैं। इतने व्यूज आपके लिए फिलहाल के लिए बहुत है। और अब वीडियो को और आगे लेके चलते हैं और हम देखते हैं कि इन जार इन CBCT से आप क्या-क्या चीजें डायग्नोज कर सकते हो। तो जो फर्स्ट यूज CBCT का आता है, जो हमारे पास जो सबसे पहले हम ज्यादातर लिखते हैं वो तो इम्प्लांटोलॉजी के लिए ही लिखते हैं, एंड उसको हम डिटेल्ड जो है वो अपनी नेक्स्ट आने वाली दो वीडियो के अंदर देखेंगे। और जो हमारा नेक्स्ट यूज आता है वो सर्जरी या oral oral and maxillofacial surgery related चीजों के साथ आ सकता है। जैसे कि अगर आप को कोई पेशेंट आपके पास आया है, उसका एक्सीडेंट हो गया और उसको कोई फ्रैक्चर का डाउट है, तो ओपीजी के अंदर आपको मैंडिबुलर फ्रैक्चर तो फिर भी दिख जाएगा, लेकिन मैक्सिला का फ्रैक्चर देखने के लिए बड़ा ही मुश्किल काम है। मैक्सिला तो ओपीजी, मैक्सिलरी फ्रैक्चर आपको ओपीजी में नहीं दिखेगा। और अगर आप इस पर्टिकुलर इमेज की बात करते हैं तो ये देखिए कि एक छोटा सा पेशेंट को एक्सीडेंट हुआ, आगे के दांत हिल भी रहे थे पेशेंट के, तो इसके अंदर आपको CBCT के अंदर ही आपको ये आपको फ्रैक्चर लाइन दिखेगी। लेकिन अगर आप ये वाली जो चीजें अगर आप ओपीजी में और आरओपीजी के ऊपर भरोसे रहोगे तो आपको ये पता ही नहीं लगेगा कि आप पेशेंट की हड्डी के समेत दांत हिल रहा है। तो CBCT is very useful in diagnosing fracture, especially in condyle areas और इन मैक्सिला के फ्रैक्चर के अंदर तो यही जरूरत है। बहुत बार आपने ये भी देखा होगा कि पेशेंट को सिस्ट हो जाती है, ज़्यादातर तो वो एंडो रिलेटेड सिस्ट ही होती हैं, लेकिन और तरीके की रेडिकुलर सिस्ट भी हो सकती हैं, काफ़ी हैवी भी हो सकता है या ट्यूमर हो सकता है जो कि बोन इन्वॉल्व कर लिया। अगर आप ओपीजी कराएंगे तो ऑब्वियसली आपको वहां पे कुछ ना कुछ दिख जाएगा, रेडियोलूसेंसी दिख जाएगी या रेडियो ओपेसिटी दिख जाएगी। क्लिनिकली आपको ये पता लग जाएगा ये बड़ा हो गया है, छोटा हो गया है। लेकिन आपको अगर सर्जरी प्लान करनी है तो आपको तो एग्जैक्टली ये पता होना चाहिए उसकी डायमेंशन कितनी है, तो वो भी डायमेंशन आपको नहीं पता लगेगी। अगर आप इस इमेज के अंदर अगर आप बात करें तो आप इसमें देख सकते हैं जो हमारी रेडिकुलर सिस्ट है इसने बक्कल और पैलेटल कॉर्टिकल प्लेट्स तक दोनों को खत्म कर चुके हैं। अब यहाँ पे बोन अवेलेबल ही नहीं है। तो अगर आप सोच रहे हो, आपने प्लान कर लिया है कि पेशेंट को हम ये बता रहे हो कि हम दांत निकाल देंगे फिर वहाँ इम्प्लांट कर देंगे, यहाँ पे इम्प्लांट पॉसिबल ही नहीं है जब तक आप कोई बोन ग्राफ्टिंग ना कर, करें बाद में। बहुत बार आपने देखा होगा कि जब आप थर्ड मोलर की इंफेक्शन सर्जरीज करते हैं, आईओपी लेते हैं, ओपीजी लेते हैं, ऐसा लगेगा कि जैसे इंफीरियर एल्वियोलर कैनाल दोनों रूट्स के बीचों बीच से गुजर रही हैं, लेकिन ज्यादातर ऐसा नहीं होता क्योंकि वो बक्कल या लिंगुअली प्लेस्ड होते हैं दांत, इस वजह से ऐसा लगता है। और हमारी जो इंफीरियर कैनाल है वो ज्यादातर उस वक्त तक तो लिंगुअली हो चुकी होती है थर्ड मोलर रीजन के अंदर। लेकिन अगर आपको एग्जैक्ट आइडिया चाहिए तो अगेन वो CBCT में ही हो सकता है। और इस पर्टिकुलर इमेज के अंदर आप देख सकते हैं जो ये हमारा हॉरिजॉन्टल इंपैक्टेड थर्ड मोलर है उसके जस्ट बिल्कुल एक एम एम का डिस्टेंस भी नहीं है और उसके नीचे ही कैनाल है। तो ड्यूरिंग सर्जरी अगर कुछ भी ट्रॉमा होता है तो वो हमारी इंफीरियर एल्वियोलर कैनाल को डैमेज कर सकता है। थर्ड यूज एंडोडोंटिक्स में भी हो सकता है। अब हमारी आरवीजी से हमारा काम चल जाता है एंडोडोंटिक्स में, ज्यादातर CBCT लेने की जरूरत नहीं होती। अगर हम हर पेशेंट का CBCT कराएंगे तो उसको रेडिएशन डोसेस काफी ज्यादा झेलनी पड़ेगी पेशेंट को, प्लस ये कॉस्टली भी होगा। तो हमारे जो एंडोडोंटिक्स के अंदर यूज है हम स्पेशल केसेस के लिए रखते हैं। अगर आपको कोई कैनाल मिस्ड कैनाल है, नहीं मिल रही है, या आप उसके अंदर आपने अच्छी आरसीटी कर दी है, पेशेंट को फिर भी दर्द है, आप उसको और फर्दर डायग्नोज कराना चाहते हैं तो आप उस चीज के लिए भी CBCT के लिए जा सकते हैं। तो हम देख लेते हैं कि CBCT का किस किस चीज में यूज हो सकता है। आप नंबर ऑफ रूट्स को देखने के लिए कर सकते हो, उनकी मॉर्फोलॉजी को देखने को यूज कर सकते हो, आप number of canals and accessory canals देखने के लिए यूज कर सकते हो, रूट की एंगुलेशन को विजुअलाइज करने के लिए कर सकते हो, प्रेजेंट रूट की जो ऑब्चुरेशन है उसको देखने को कर सकते हो कि वो शॉर्ट तो नहीं है किसी एंगल के ऊपर। वर्टिकल रूट फ्रैक्चर भी CBCT के अंदर काफी देखने को मिल सकता है। आप अगर इस CBCT रिपोर्ट के अंदर देख रहे हैं तो इसके अंदर आपको दिख ही जाएगा कि मिस डिस्टोपैलेटल रूट रह गई है, जिसके कारण पेशेंट को दर्द हो सकता है।
और अगर आप इस नेक्स्ट CBCT इमेज को देखेंगे तो इसके अंदर आपको साफ पता लग जाएगा कि इसमें रूट फ्रैक्चर है। लेकिन अगर यही इमेज अगर आप अगर आरवीजी लेंगे तो उसमें सिर्फ एक अच्छी ऑब्चुरेशन और उसके नीचे एक लीजन के अलावा आपको नहीं पता लगेगा। अगर आप, आप अच्छी ऑब्चुरेशन आप री आरसीटी भी सोचोगे तो फ्रैक्चर ठीक नहीं होगा, आपकी मेहनत वेस्ट जाएगी। नेक्स्ट जो यूज हो सकता है वो टीएमजे एनालिसिस के अंदर भी हो सकता है। आप टीएमजे की एनालिसिस करा सकते हैं, लेफ्ट, लेफ्ट साइड की करा सकते हैं, राइट करा सकते हैं, दोनों साइड की करा सकते हैं, क्लोज माउथ में करा सकते हैं, ओपन माउथ में करा सकते हैं। और जो ये टीएमजे है ये बहुत ही ना समझने वाला टॉपिक है डेंटिस्ट्री का, और जनरल डेंटिस्ट ज़्यादातर इसके अंदर माहिरता नहीं होती, उसकी मेरी भी नहीं है। तो लेकिन अगर टीएमजे एनालिसिस आपने करानी है तो एक अच्छी सीबी सेंटर से करा सकते हैं जहाँ पे एक डॉक्टर एक अच्छी एनालिसिस आपको करके दे सकता है। तो अगर आप टीएमजे प्रॉब्लम को सस्पेक्ट कर रहे हैं पेशेंट के अंदर और आप टीएमजे एनालिसिस के लिए जाते हैं तो आप क्या-क्या देख सकते हैं? टी, आप ये देख सकते हैं कि कोई जॉ की इन एसिमेट्री तो नहीं है, किसी तरह का कोंडाइल लंबा छोटा तो नहीं है, जॉइंट स्पेस कैसा है, उसके अंदर डिस्क कैसी है, आर्टिकुलर कोंडाइल घिस तो नहीं गया, रूमेटॉइड अर्थराइटिस तो नहीं हो गया, दोनों का space during closing and mouth वो दोनों का सेम है या नहीं है। तो वेरियस टीएमजे की दिक्कतें आप देख सकते हो CBCT के अंदर। लेकिन एज अ जनरल डेंटिस्ट आपको दूसरों की रिपोर्ट्स पे रिप्लाई निर्भर रहना पड़ेगा। नेक्स्ट जो यूज हो सकता है CBCT का ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट प्लानिंग के अंदर भी हो सकता है। ज्यादातर ऑर्थोडोंटिक्स के अंदर हम लोग सिर्फ है ना इंपैक्टेड कैनाइंस या इंपैक्टेड कोई भी इंपैक्टेड दांत है उसके लिए ही करते हैं, ताकि हमें ये पता लग जाए कि उस इंपैक्टेड जो कैनाइन है उसकी पोजीशन क्या है, उसके आसपास की अराउंड की बोन कैसा है, उसकी प्रॉक्सिमिटी कैसे है कि आप टूथ मूवमेंट करेंगे तो क्या दूसरे वाले दांत की रूट को तो नहीं टच करेगा। तो आप वेरियस एनालिसिस कर सकते हैं CBCT की मदद से। लेकिन ऑर्थो में और भी यूज हो सकता है CBCT का, जैसे आप उसका स्केलेटल ग्रोथ पैटर्न देख सकते हो, पेशेंट एज देख सकते हो, उसका एयरवे देख सकते हो आप। और अगर आप पेशेंट है ना ऑर्थोग्नेथिक सर्जरी के लिए रिकमेंडेड है और ऑर्थोग्नेथिक सर्जरी होनी है तो फिर तो CBCT मस्ट है, मस्ट है, उसके लिए कोई अल्टरनेटिव नहीं है। फ्रेंड्स, CBCT के Uses तो बहुत सारे हो सकते हैं और एडवांटेज भी हो सकते हैं, डिसएडवांटेज भी हो सकते हैं, लिमिटेशन भी हो सकते हैं। लिमिटेशन हो सकती है जैसे इसमें आर्टिफैक्ट्स आ जाते हैं, पेशेंट जब वो CBCT scan कर रहा है तो पेशेंट को एक मिनट तक लगभग स्टिल बैठना होता है और वो हिल जाए तो हो सकता है कि एरर हो जाए। तो CBCT अभी और इम्प्रूवमेंट की भी गुंजाइश है, लेकिन धीरे धीरे it's very good thing specially in implantology surgery का एनी सर्जिकल फील्ड। तो CBCT ओवरऑल बहुत अच्छी चीज़ है। तो अपनी नेक्स्ट video के अंदर हम देखेंगे कि आपको रिपोर्ट्स कैसे रीड करनी है। Thank you for watching. Please subscribe our channel for watching other useful videos. Thank you.